जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को यहाँ पर क्लास टेंथ के central idea के बारे में बताऊंगा। देखिए ये आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हंड्रेड परसेंट पूछी ही पूछी जाएंगी। तो आज के वीडियो में दो बताऊंगा यहाँ पर central idea, एक डस्ट आफ स्नो की और एक यहाँ पर टाइगर इन द जू की। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हंड्रेड परसेंट इन्हीं में से पूछी जाएंगी। तो इनको बताऊंगा कि कैसे लिखना और कितनी बड़ी लिखना, सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा और कित-, किस प्रकार से लिखना है कि जिससे आपको पूरे नंबर मिले। देखिए अब आपके बोर्ड एग्जाम में central idea भी पूछी जाएंगी और यहाँ पर पोएम भी पूछी जाएगी, तो पोएम भी लिखना होगा और central idea भी लिखना होगा। तो आज के वीडियो में central idea बताऊंगा, दो central idea बताऊंगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। तो और देखिए आप लोगों को बता दूं कि ये जो central idea है ये तीन पूछी जाएंगी, वहाँ पर तीन पूछी जाएंगी, एक करके दो उसके बाद में करके और तीन करके, इस प्रकार से तीन पूछी जाएंगी। इनमें से आपको एक करना होगा, तो दो जरूर ही याद करके जाना, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर डस्ट आफ स्नो की, उसके बाद में बात करेंगे यहाँ पर a tiger in the zoo की। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। तो देखिए डस्ट आफ स्नो पहला लेसन है पोएट्री का और इसके कवि कौन है, तो यहाँ पर जो कवि इनके हैं ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं। ध्यान रखना, जो फर्स्ट लेसन है डस्ट आफ स्नो और इसके जो कवि कौन है तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं, ये ध्यान रखना है। कैसे लिखना, कितनी बड़ी लिखना और क-, कैसे याद भी करना, सारी चीज़ें आप लोगों को बताऊंगा। इसको हिंदी में अनुवाद करके भी बताऊंगा जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में भी आ जाएगा। तो देखिए dust of snow is, is है ए ब्यूटीफुल, एक सुंदर शॉर्ट पोएम, मतलब जो ये कविता है ये एक सुंदर शॉर्ट पोएम है। उसके बाद में राइटन बाय किसके द्वारा, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो देखिए यह जो कविता है ये किसके द्वारा लिखी गई है, बर्फ, बर्फ के कण इसको बोल सकते हैं। डस्ट आफ स्नो को क्या बोल सकते हैं, बर्फ के कण बोल सकते हैं इसको। जो डस्ट आफ स्नो को क्या हम बोल सकते हैं, बर्फ के छोटे छोटे कण। उसके बाद में देखिए बर्फ की धूल या फिर कण रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा लिखी गई एक खूबसूरत या फिर सुंदर छोटी सी कविता है। तो dust of snow is a beautiful short poem written by Robert Frost. तो देखिए जो यहाँ पर बर्फ की धूल या फिर कण रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा लिखी गई एक खूबसूरत या फिर सुंदर छोटी सी कविता है। यहाँ तक हो गया। उसके बाद में दिस पोएम, यह जो कविता है expresses the significance of small things in यहाँ पर चेंजिंग वंस मूड। कहने का मतलब यहाँ पर ये है, देखिए सिग्निफिकेंस माने मतलब होता है महत्व, तो यहाँ पर किसके महत्व को दर्शाती है यहाँ पर, तो देखिए यह कविता जो है किसी के मूड को बदलने में छोटी चीज़ों के महत्व को व्यक्त करती है या फिर उसको रिप्रेजेंट करती है। तो क्या हो गया, जो ये कविता है ये किस प्रकार की है, किसी के मूड को बदलने में ये ये क्या लिखा, वंस मूड, मतलब किसी के मूड को बदलने के लिए छोटी सी चीज़ों को महत्व को क्या करती है, दर्शाती है या व्यक्त करती है। तो इतना समझ में आया। उसके बाद में आगे the poet has mentioned crow and hemlock tree, जो पोएट है, जो कवि है, ये किसके, इसमें किसका जिक्र किया है, तो यहाँ पर कौवे और यहाँ पर हेमलॉक ट्री, जिसको हम धतूरे का पेड़ भी बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसका कन्फर्म नहीं है, तो हेमलॉक ट्री को हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर धतूरे का पेड़ भी बोल सकते हैं। तो किसकी बात करी है, जो कवि है यहाँ पर कौवे और यहाँ पर धतूरे का जिक्र किया है इन ट्री। उसके बाद में यहाँ पर ट्री इन द पोएम। उसके बाद में that are believed to be a symbol of bad omen, कहने मतलब है बुरे शगुन का प्रतीक है। जो यहाँ पर कौवा और जो हेमलॉक ट्री दोनों क्या होते हैं, ये बुरे शगुन के प्रतीक माने जाते हैं। कौवा भी काला होता है, इसलिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि जो कौवा काँव काँव करे तो ये क्या होता है, वो बुरे शगुन का प्रतीक माना जाता है। और उसी प्रकार से जो यहाँ पर हेमलॉक ट्री होता है, जो धतूरा का पेड़ होता है, ये भी क्या होता है, बुरे शगुन का प्रतीक माना जाता है। तो इसी प्रकार से इसी की इसमें कवि ने बात करी है। तो फिर से देख लेते हैं यहाँ पर the poet has mentioned crow and यहाँ पर hemlock tree in this poem, यहाँ पर that are believed to be यहाँ पर a symbol of bad omen. कहने का मतलब यहाँ पर यह हो जाएगा कि इस क-, इस कविता में कवि ने क्या किया है, कवि ने इस कविता में कौवे और हेमलॉक के पेड़ का उल्लेख किया है, जिसे क्या है यहाँ पर बुरे शगुन का प्रतीक माना जाता है। तो बहुत सिंपल सी है और इतनी ही बड़ी लिखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर याद कर लेना है इसको, किसी भी तरह से इसको याद ही याद करके जाना है। फिर से देख लेते हैं the डस्ट of snow is a beautiful short poem, और उसके बाद में राइटन बाई रॉबर्ट फ्रॉस्ट। उसके बाद में द पोएम एक्सप्रेसेस किसके महत्व को, सिग्निफिकेंस किसके महत्व को दर-, दर्शाती है यहाँ पर, स्मॉल थिंग्स मतलब छोटी सी चीज़ों को क्या करती है, दर्शाती है, चेंजिंग ऑफ मूड। उसके बाद में द पोएट हैज मेंशन्ड किसका यहाँ पर जिक्र किया है, क्रो, अ, क्रो एंड यहाँ पर hemlock tree in this poem. उसके बाद में that are believed to be a symbol of bad omen. तो बहुत सिंपल से इतनी ही बड़ी लिखना है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना है। 3 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे, इसको याद कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद में यहाँ पर इतना समझ में आया, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। उसके बाद में यहाँ पर दूसरी है a tiger in the zoo, ये थर्ड लेसन है आपका पोएट्री का, ये थर्ड लेसन है। मैंने फायर एंड आइस की पहले से वीडियो बना दी, तो आप लोग वो वीडियो देख लेना। तो और इसके कवि कौन है, तो यहाँ पर इसके कवि हैं लेस्ली नॉरिस। इसके कवि कौन से हैं, लेस, यहाँ पर लेस्ली नॉरिस। ये आपको ध्यान रखना है, कभी भी आपको ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा ये ज़रूरी होती, कोई कोई बार पूछ लिया जाता है। एक क्वेश्चन भी आपका तैयार हो जाएगा, A Tiger in the zoo मतलब के कवि कौन है, तो आपको ध्यान रखना है कि लेस्ली नॉरिस, लेस्ली नॉरिस। और इसके कौन है, द डस्ट आफ स्नो के रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो ध्यान रखना है दोनों के। तो इस, इसको कैसे लिखना, कैसे याद करना है, a tiger in the zoo in यहाँ पर दिस पोएम, जो यह कविता है क्या है, the poet is trying to contrast a tiger in zoo with the tiger in its real natural habitat. कहने का मतलब यहाँ पर कवि ने क्या किया है यहाँ पर, तो बहुत सिंपल सी ये भी है, आपको इसको भी अच्छी तरीके से याद कर लेना है। तो इसमें देखिए इस कविता में कवि ने क्या किया है, चिड़ियाघर में एक बाघ की तुलना उसके वास्तविक वातावरण में मौजूद बाघ के करने की प्रयास कर रहा है। जो कवि है उसने क्या किया है कि जो बाघ, जो चिड़ियाघर में बाघ रहते हैं उसकी तुलना किससे की है, जो जंगल में बाघ रहते हैं उनकी उससे तुलना करने की कोशिश की है। लेकिन उसके बाद में आगे a tiger in the zoo in this poem the poet is trying, यहाँ पर ट्राइंग मतलब कोशिश करना, to contrast a tiger in the zoo यहाँ पर विथ द उसके साथ द टाइगर बाघ इट इन इट्स रियल मतलब यहाँ पर सही नेचुरल मतलब प्राकृतिक हैबिटेट वातावरण। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये हो जाएगा इस कविता में कवि चिड़ियाघर में एक बाघ की तुलना उसके वास्तविक वातावरण में मौजूद बाघ के करने की प्रयास कर रहा है। तो यही इसका यहाँ पर जिक्र है। उसके बाद में आगे इसी में लिखना है in order to show the, उसके बाद में contradiction the poet shift the scene from the jungle to और उसके बाद में द जू। तो यहाँ पर इसका अर्थ क्या हो जाएगा, in order to show the contradiction the poet. तो यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर ये इस प्रकार से हो जाएगा कि विरोधाभास इसको कह, कह सकते हैं कि यहाँ पर ऑर्डर, तो यहाँ पर विरोधाभास दिखाने के लिए क्या है, कवि दृश्य को जंगल में चिड़ियाघर में स्थान स्थानांतरित कर देता है। कंट्राडिक्शन का मतलब होता है शिफ्ट द सीन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर स्थानांतरित कर देता है, जो कि किस प्रकार से विरोधाभास दिखाने के लिए कवि दृश्य को जंगल से चिड़ियाघर में स्थानांतरित कर देता है। तो इसी प्रकार से इसको बताया गया है। उसके बाद में the poet want to show, जो यहाँ पर कवि क्या चाहता है, यहाँ पर क्या दिखाना चाहता है कि difference between the two environment. यहाँ पर जो कवि है ये क्या दिखाना चाहता है, कवि दोनों पर्यावरण के बीच अंतर दिखाना चाहता है। तो बहुत सिंपल सा है, तो कवि जो है दोनों पर्यावरण के बीच में अंतर दिखाना चाहता है। प-, दोनों पर्यावरण का मतलब है यहाँ पर चिड़ियाघर और उसके बाद में जो उसका वात-, वास-, वास्तविक जो यहाँ पर वो आवास है उसको क्या है दोनों में अंतर दिखाना चाहता है, यही इसका जिक्र किया गया है। तो ये भी बहुत सिंपल सी है। फिर से देख लेते हैं, a tiger in the zoo in this poem the poet is trying to contrast a tiger in the zoo, उसके बाद में जू विथ इन यहाँ पर the tiger in the real natural habitat. उसके बाद में in order to show the यहाँ पर कंट्राडिक्शन, यहाँ पर the poet shift the scene from a jungle to the zoo, the poet want to show the difference between two environment. तो यहाँ पर इस कविता में कवि चिड़ियाघर में एक बाघ की तुलना उसके वास्तविक वातावरण में मौजूद बाघ के करने का प्रयास कर रहा है। विरोधाभास दिखाने के लिए कवि दृश्य को जंगल से चिड़ियाघर में स्थानांतरित कर देता है, शिफ्ट कर देता है या स्थानांतरित कर देता है। कवि दोनों पर्यावरण के बीच में क्या है, अंतर दिखाना चाहता है। यहाँ पर चिड़ियाघर और यहाँ पर उसके उसके जो प्राकृतिक, जो बाघ के प्राकृतिक वातावरण में अंतर दिखाना चाहता है, उसके पर्यावरण के बारे में अंतर दिखाना चाहता है। तो इसी प्रकार से ये दोनों आपको अच्छी तरीके से ये central idea याद कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हंड्रेड परसेंट ये पूछी पूछी जाएंगी। मैंने एक वीडियो और बना दिया है, वो वीडियो देख लेना और ये वीडियो देख लेना, दोनों आप लोग जो अच्छी तरीके से देख लिए तो बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। और तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। बाकी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और जैसे आपको कुछ भी नहीं आ रहा है इंग्लिश में, तब तक के लिए ये वीडियो देखिए। आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। जो आपको कुछ भी नहीं आता है कि कैसे पास हो इंग्लिश में, तो ये वीडियो ज़रूर ही देख लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।